Hello everyone, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ सिंपल kurti की कटिंग और स्टिचिंग। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। यहाँ मैंने दो मीटर फैब्रिक लिया है, ये रियॉन फैब्रिक है, प्रिंटेड फैब्रिक हमने यहाँ पे यूज़ किया है। इसके लिए सबसे पहले मैंने यहाँ कपड़े को चार भाग में फोल्ड करके बिछा लिया है। देखिए इस तरह से मैंने साइड से कपड़े को चार भाग में फोल्ड करके बिछाया है ताकि जो एक्स्ट्रा कपड़ा रहे वह हमारा इधर साइड में निकल जाए और किसी और काम के लिए हमें यूज़ आ जाए या स्लीव्स के लिए हम इसमें से यूज़ करेंगे कपड़ा। इसके लिए सबसे पहले मैंने चार भाग में कपड़े को फोल्ड किया, फिर उसके बाद मैंने यहाँ पर लंबाई पर निशान लगाया है। देखिए इसके बाद हमारे तेरह इंच यहाँ पर शोल्डर है तो साढ़े छः इंच का निशान मैंने शोल्डर का लगाया है और साढ़े छः इंच का निशान हमने यहाँ पर आर्म होल का लगाया है। देखिए इस तरह से हमने निशान को सीधा कर लेंगे। साढ़े छः इंच शोल्डर और साढ़े छः इंच हमने निशान लगाया है हमारे आर्म होल का। अब इसके बाद हम इन दोनों निशानों को इस तरह से सीधा कर लेंगे। इसके बाद हम आर्म होल की गोलाई देंगे। तो देखिए आर्म होल की गोलाई हम अलग-अलग भी दे सकते हैं या यहाँ पर मैं आर्म होल की गोलाई डेढ़ इंच दे रही हूँ। फिर जो आगे का भाग रहेगा उसमें से हम आधा या पौन इंच इस कटिंग करके छांट लेंगे, क्योंकि आगे के भाग की जो गोलाई होती है वो कम होती है पीछे के भाग से। देखिए मैंने यहाँ पर डेढ़ इंच की गोलाई दे दी है। इसके बाद हम हमारे चेस्ट का निशान लगाएंगे। देखिए मैं यहाँ पर अपर चेस्ट या फिर चेस्ट बस्ट पे नहीं जा रही हूँ, मैं डायरेक्ट यहाँ जो हमारा आर्म होल है उसके नीचे ही चेस्ट का निशान लगा रही हूँ। तो चेस्ट हमारे यहाँ छत्तीस इंच है, तो छत्तीस इंच का चौथा भाग नौ चौक छत्तीस, छत्तीस इंच का चौथा भाग होता है नौ, तो नौ इंच पर मैं यहाँ पर चेस्ट का निशान लगाऊँ, क्योंकि हमने कपड़े को हमारे चार भाग में फोल्ड किया है तो हमें यहाँ सभी नाप का चौथा भाग निकालना है। इस तरह से नौ इंच पर मैंने यहाँ पर निशान लगा दिया है। देखिए इस तरह से आपका कोई भी चेस्ट साइज़ हो उसका आपको चौथा भाग कर कर यहाँ निशान लगाना है। अब इसके बाद शोल्डर से, देखिए शोल्डर से मैंने चौदह इंच की लंबाई पर एक निशान लगाया है। ये निशान हमारा कमर का निशान है। आप चाहें तो बॉडी मेजरमेंट से नाप कर भी देख सकते हैं कि आपकी कमर कहाँ आ रही है, वहाँ आप निशान लगाएं। नहीं तो इस तरह के साइज़ में आप हम चौदह इंच पर निशान लगाएंगे। जो बच्चों का साइज़ होता है वो कम होता है। देखिए इस तरह से हमारी कमर यहाँ बत्तीस इंच है, तो बत्तीस इंच का फिर हम चौथा भाग करेंगे, क्योंकि कपड़े को हमने चार भाग में फोल्ड किया है। तो यहाँ मैंने आठ इंच पे कमर पर आठ इंच पर निशान लगाया है। अब इसके बाद हम शोल्डर से, जहाँ हमने शोल्डर का निशान लगाया है वहाँ से हमारे चाक का निशान लगाएंगे या हिप का निशान लगाएंगे। तो हमारे चाक यहाँ पर उन्नीस इंच पर हम रख रहे हैं। ये आपके हिसाब से आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं। किसी को छोटे चाक पसंद है तो आप ऊपर सत्रह या अठारह इंच पर भी लगा सकते हैं, और किसी को लंबे चाक अगर चाहिए होंगे तो आप बीस या इक्कीस इंच तक भी लगा सकते हैं। देखिए इस तरह से उन्नीस इंच पर मैंने चाक का निशान लगाया है और हिप हमारे यहाँ है थर्टी सिक्स इंच, तो साढ़े नौ इंच की चौड़ाई पर मैंने यहाँ पर निशान लगा दिया। अब इसके बाद मैंने यहाँ तीनों निशानों को मिला दिया है इस तरह से।
देखिए, अब हमने यहाँ पर हमारे चेस्ट, कमर और हिप तीनों के निशान लगा लिए हैं। अब इसके बाद हम यहाँ पर इसमें सिलाई का मार्जिन देंगे। ये जो हमने निशान लगाया है हमारी फिटिंग का निशान है। जब हम फिटिंग लगाएंगे तो इसी निशान से लगाएंगे, लेकिन हमें यहाँ पर सिलाई मार्जिन देना होता है तो हम यहाँ डेढ़ इंच का सिलाई मार्जिन देंगे। देखिए, इस तरह से चेस्ट में भी हम डेढ़ इंच का सिलाई मार्जिन देंगे, वेस्ट यानी कमर में भी हम डेढ़ इंच का सिलाई मार्जिन देंगे और हिप में भी हम डेढ़ से दो इंच का मार्जिन देंगे। हिप में हम दो इंच का मार्जिन देंगे ताकि हम जब चाक बनाएंगे तो हमें उसमें फोल्ड करने के लिए कपड़ा भी चाहिए होगा। देखिए, इस तरह से मैंने यहाँ पर सिलाई मार्जिन पर निशान लगा दिया और इन तीनों निशानों को भी हम मिला लेंगे। हम कटिंग इन तीनों निशानों की ही करेंगे। अंदर जो हमारा निशान लगा हुआ है वो हमारा फिटिंग का निशान है। देखिए, अब इसके बाद हम, अगर आपको दामन की चौड़ाई पूरी चाहिए, जितना आपने कपड़ा फोल्ड किया है तो आप उतनी ही रख सकते हैं, या फिर आप चाहिए कि आपको सीधा आपकी kurti बने तो आप उसके लिए अब निशान लगाकर उसे कट कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर 10 इंच की दामन की चौड़ाई रखी है ताकि वो खुलने पर 20 इंच की हो जाएगी। देखिए, इस तरह से मैंने 10 इंच चौड़ाई पर निशान लगाएंगे और जो हमने हिप का निशान लगाया है उसको सीधा करके उससे मिला देंगे। देखिए, इसके बाद हमने यहाँ पर तीनों निशान हमारे लगा लिए हैं और साथ ही हमें नीचे दामन का निशान भी लगा लिया है। अब हमारी kurti के सारे निशान कंप्लीट हो चुके हैं। अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे। जैसे हमने निशान लगाए हैं वैसे ही हमें अपनी kurti की कटिंग कर लेनी है। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो please support and subscribe my channel. ये मैं दो भाग में वीडियो अपलोड करने वाली हूँ ताकि आपको अच्छे से समझ आए। एक भाग में पूरी वीडियो कवर नहीं होगी, इसीलिए मैं मैंने कटिंग का वीडियो एक सेपरेट वीडियो और स्टिचिंग का एक सेपरेट वीडियो में अपलोड करने वाली हूँ। तो आप, अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करें। देखिए, इस तरह से हमने यहाँ kurti की कटिंग कर ली है। kurti की कटिंग करने के बाद हम यहाँ स्लीव्स की भी कटिंग करेंगे। एक भाग में आपको kurti की स्टिचिंग का भी देखिए, यहाँ kurti की हमारी कटिंग हो चुकी है। अब इसके बाद हम स्लीव्स की भी कटिंग कर लेते हैं। स्लीव्स की कटिंग करने के लिए मैंने यहाँ कपड़े को चार भाग में बिछा लिया है और बंद भाग की तरफ से हम स्लीव्स की लंबाई को नाप लेंगे। मैंने यहाँ पर स्लीव्स नाइन इंच की रखी है। देखिए, इस तरह तो नाइन नाइन इंच पर हम निशान लगा देंगे बंद भाग की तरफ से। और चौड़ाई हमें यहाँ पर इतनी नहीं चाहिए, नौ या साढ़े नौ इंच, थर्टी सिक्स अगर आपके चेस्ट हैं और आप बना रहे हैं kurti तो नाइन इंच चौड़ाई, नाइन या नाइन पॉइंट फाइव इतनी ही आपको चौड़ाई यहाँ पर चाहिए होगी। देखिए, इस तरह से मैंने निशान लगाया है और जो खुली हुई भाग है उसमें से हम दो इंच माइनस कर देंगे। देखिए, इस तरह से दो इंच माइनस कर कर हम गोलाई पर निशान लगा दें। याद रखिए, ये जो माइनस करना है आपको दो इंच, वो कपड़े की खुली भाग की तरफ से करना है, बंद भाग की तरफ से नहीं करना। और उसके बाद हम कटिंग कर लेंगे हमारे स्लीव्स की। देखिए, यहाँ पर हमने स्लीव्स कट कर ली है। अब इसका स्टिचिंग का वीडियो देखने के लिए आप हमारा नेक्स्ट पार्ट ज़रूर देखिए। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको किसी भी तरह का डाउट है तो आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में क्वेश्चन पूछ सकते हैं। Thank you for watching.